Hello everyone, this is Abhishek Rai and welcome you all to your favourite YouTube channel Rai Educational. Rai Educational channel पे आप सभी भाई बंधुओं का हार्दिक स्वागत है। मित्रों, UPTET गणित के सबसे महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरियों को लेकर आया हूँ इस वीडियो में, और आप लोग इस वीडियो को देखेंगे तो इस वीडियो को देखने के बाद आप लोगों से एक ही बात कहनी है कि जितने 10 प्रश्नों की सीरीज़ है ये, और ये 10 प्रश्न पिछले 10 सालों के पेपर की एनालिसिस के बाद है, यानी 2013 से पहले 2012, 11, 2018 तक इवन जितने एग्ज़ाम हुए हैं आपके UPTET के, सारे प्रश्नों को यहाँ पे सम्मिलित किया गया है। और हमारा बस एक ही ध्येय है कि आपको किसी ना इन केन प्रकारेण आपको UPTET क्वालिफाई करना ही करना है। हमसे जुड़े हैं आप तो। तो UPTET गणित के सबसे महत्वपूर्ण प्रश्नों को लेकर आया हूं, और सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि हम लोग उसी मेन मुद्दों पर फोकस करते हैं जिनमें आपके वीक पॉइंट्स होते हैं, आप ज़्यादा गेन नहीं कर पाते हैं। तो हमसे जुड़ने का फ़ायदा आपको यही होगा कि हर टीचिंग एग्जाम में आप सबसे बेटर स्कोर करके आएंगे। तो UPTET की अगर बात करें तो UPTET गणित के सबसे महत्वपूर्ण प्रश्नों में UPTET गणित के पिछले सालों के जितने प्रश्न हैं सबको कंक्लूड किया गया है, और वही प्रश्न कंक्लूड किया गया जो हर बार पेपर में आते हैं आपको पास करने के लिए ही। जी हाँ, बिल्कुल सही सुन रहे हैं आप, हर साल आता है, एक ही प्रश्न बार बार रिपीट होता है और आप लोग ध्यान नहीं देते हैं। तो स्मार्ट लेबर करना है हम लोगों को, हमसे जुड़िए, स्मार्ट लेबर करिए। तो 10 प्रश्न लेकर आया हूँ, और आपको अगर सीरीज़ अच्छी लगती है तो ज़रूर कमेंट करिएगा, अगली सीरीज़ भी आती रहेगी। तो इन 10 प्रश्नों को आपको और घोल कर पी जाना है। जी हाँ, बिल्कुल सही सुन रहे हैं, आपको रटना है, घोलना है, जैसे भी आपको रटना है एकदम रट लीजिए, क्योंकि ये 10 प्रश्न फिक्स्ड हैं हर साल, इनमें से मैक्सिमम प्रश्न आएंगे। तो अब की बार 110 पार का जो हम टारगेट लेके चल रहे हैं उसको हमको अचीव करना है। तो देर न करते हुए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, कमेंट जरूर करिएगा। बाकी आपको जो भी प्रश्न नहीं आ रहे हैं, जो भी अगली वीडियोस चाहिए उसके लिए कमेंट करिएगा। तो देर न करते वीडियो शुरू करते हैं, चलिए शुरू करते हैं। तो मित्रों, आप लोगों के लिए मैं सारा ट्रिक वीडियोस लास्ट में, तो जब एग्ज़ाम आपका बचेगा, कुछ दिन बचेंगे तो हम तुक्का वीडियोस भी लेकर आएंगे आपके कहने पर, लेकिन अभी हमको पूरा लेबर करना है, मेहनत करनी है। तो गणित के पिछले सालों के बार बार आए हुए प्रश्नों को ही मैंने उठाया है इस वीडियो में। रिपीटेड के ऐसे प्रश्न हैं जो आपके गणित में आपको पास कराएंगे। जी हाँ, बिल्कुल सही सुन रहे हैं। उन अभ्यर्थियों के लिए मैं लगातार इस गणित को फोकस कर रहा हूँ, गणित और इंग्लिश को इसलिए ज़्यादा तवज्जो दे रहा हूँ। इसके बाद आपके पेडागॉजी को भी ज़्यादा फोकस करना है। क्यों? क्योंकि इसी में सबसे वीक पॉइंट होते हैं। बाकी आप इन्वायरमेंट में अच्छा कर सकते हैं, आप भाषा में अच्छा कर सकते हैं, लेकिन इन सारे सब्जेक्ट्स में आप अच्छा नहीं कर पाते हैं। भाषा में जैसे हिंदी में आप अच्छा कर लेते हैं क्योंकि आप बचपन से उसको पढ़ते आ रहे हैं, इन्वायरमेंट में अच्छा कर लेते हैं क्योंकि वो नेचुरल चीज़ें हैं, आपके चारों तरफ होती हैं और थोड़ा सा अच्छा भी लगता है उसको पढ़ने में। लेकिन आप गणित में अच्छा नहीं कर पाते हैं। क्यों? क्योंकि वीक पॉइंट आपका रहता है गणित, आपने बहुत अच्छे से नहीं पढ़ा है, आर्ट बैकग्राउंड रहा है आपका, तो बहुत चीज़ें मैटर करती हैं। और इंग्लिश में तो हम लोग शुरुआत से ही हिंदी मीडियम से जो अभ्यर्थी पढ़ने वाले हैं उनके लिए तो पॉइंट है। तो इन सारे विषयों पर ही हमारा फोकस रहता है। तो चलिए देर न करते हुए एक एक प्रश्नों की बातचीत अब शुरू करते हैं। तो इन प्रश्नों को रट लेना है। देखिए पहला प्रश्न इसमें ये है, ये आप अगर पिछले सालों के पेपर उठाएंगे तो आपको सारा एनालाइज एनालाइज कर लेंगे कि आपकी ये प्रश्न बार बार रिपीटेड और मैंने ब्रैकेट में लिख भी दिया है कि कौन से सालों में आए हैं, कौन कौन से एग्जाम्स में आए हैं, इतना चीज़ तो मैंने लिख ही दिया है इसमें। तो सबसे पहला प्रश्न है आपका कि पाई पाई के बारे में हर एक सालों में आप एक एक साल गैप करके भी देखेंगे, पिछले दस सालों को पेपर उठा लेंगे UPTET का, तो आप देखेंगे कि हर साल पूछा जाता है कि पाई क्या है। ठीक है, एक परिमेय का संख्या है, एक अपरिमेय संख्या है, आ, क्या है क्या ये पाई। और ये देख सकते हैं 2017, 2013, C TET, M TET, REET, प्रत्येक सालों में हर स्टेट के लिए इंपॉर्टेंट है, तो याद रखिएगा इस चीज़ को। और एक एक प्रश्नों के मैं जवाब दूंगा, पहले मैं दसों प्रश्न आपको दिखाने देना चाहता हूं ताकि आपको भी लग जाए, आपने प्रीवियस ईयर पेपर देखा होगा तो आपको पता चल जाएगा कि हाँ ये प्रश्न तो आते ही आते हैं। दूसरा प्रश्न है कि सबसे छोटी अभाज्य संख्या, UPTET, C TET, D triple S B, UTET और UPTET में तो तीन या चार बार ये रिपीटेड क्वेश्चन है, याद रखिएगा, सबसे छोटी अभाज्य संख्या। और ये हम लोग इतना सिंपल क्वेश्चन रहता है ना कि हम लोग जानबूझ के गलतियां कर जाते हैं। तो उन मित्रों के लिए जिनका गणित बैकग्राउंड में नहीं रहा है और वो UPTET क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं, पिछले कई अटेम्प्ट वो दे चुके हैं, लेकिन उनके अंदर काबिलियत है, मेहनत बहुत ज़्यादा करते हैं, लेकिन कुछ अंकों से पाँच सात दस अंकों से पीछे रह जाते हैं, तो उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये। अगर आप दस प्रश्न रट लेते हैं, एकदम प्रैक्टिस कर करके रोज़ लिख लिख के ये दस प्रश्न कैसे भी करके आप रट लेते हैं, घोल कर पी जाते हैं, तो इस बार गणित में आपको कोई भी पीछे नहीं कर सकता है, आप अच्छा अंक हासिल करेंगे। तीसरा प्रश्न है, तीसरा प्रश्न आता है आपका, देखिए UPTET में इंपॉर्टेंट ये है कि हमको बैकग्राउंड पता रहता है कि कौन से टॉपिक से कहाँ से प्रश्न और कौन सा प्रश्न आएगा। तो तीसरा जो प्रश्न है ये आपका स्टैटिक्स पोर्शन से है, यानी सांख्यिकी पोर्शन से है, अधिकतम और न्यूनतम प्रेक्षण अंतर। तो ये आपका ये क्वेश्चन दो या तीन बार रिपीटेड है क्वेश्चन, और ये आपके इस बार आपने सुपर टेट का एग्ज़ाम भी दिया होगा तो सुपर टेट में भी कई बार पूछा गया, आपके बीटीसी अब सेमेस्टर में भी ये बार बार रिपीटेड क्वेश्चन आता है। तो यहाँ पे मैंने लिखा हुआ 2013, 2017, 2016, 2016 में दो बार एग्ज़ाम हुए हैं, आपने UPTET का देखा होगा, एक बार दो दो एक साल में दो बार क्वेश्चन हुए हैं पेपर। चौथा जो प्रश्न है वो आपका चौथा प्रश्न है कि कोटि पूरक और संपूरक कोण वाला है प्रश्न बार बार रिपीटेड होता है कि कोटि पूरक कोण इतना है, एक कोण इतना है तो इसका कोटि पूरक कोण कितना होगा, या एक पूर्णक कितना है तो इसका संपूरक कोण कितना होगा, ये सारी चीज़ें बार बार रिपीटेड होती हैं। तो इनको मैं सॉल्व करने की भी आपको ट्रिक बताऊंगा, बने रहिएगा इस वीडियो में। वीडियो थोड़ा बड़ा बनेगा, पंद्रह से बीस मिनट का हो सकता है, लेकिन एक ही वीडियो में दस के दस प्रश्न आप हल करने की पूरी टेक्निक जान जाएंगे।
पांचवा प्रश्न आता है आपको इकाई अंक हासिल करने का गुणन करने। मैंने इसके हालांकि पिछले सालों में मैंने वीडियोस भी बनाए हैं मैथ के, आप अगर देखना चाहें तो प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं, लेकिन मैं इसमें भी बताऊंगा कि ये पूरी इतनी बड़ी संख्या है, इसका आप गुणन फल करो, इन लोगों को पूरा गुणा करो, फिर इसकी जो टोटल रिजल्ट आए उसका, उसमें इकाई अंक क्या होगा। तो काफ़ी पैनिक वाला क्वेश्चन है, 2017 में सीटेट में, रीट में, हर जगह आया है ये क्वेश्चन। तो इन सारे प्रश्नों को करने के मैं पूरा ट्रिक बताऊंगा। पहले 10 प्रश्न आप देख लीजिए। छठा जो प्रश्न है, ताकि आपको पता चल जाए कि बारह हाँ सर सही बोल रहे हैं, प्रीवियस ईयर पेपर सही उठाया गया है क्वेश्चन। ये क्वेश्चन आता है बहुभुज में अंतःकोणों का योग, ये आपके सुपर टेट में भी क्वेश्चन देखने को मिला होगा आपको, सी टेट में आता ही आता है। तो बहुभुज के अंतःकोणों का योग पूछा गया 2013 में और एस टेट में भी आप देख सकते हैं। इसके अलावा ये क्वेश्चन बार बार रिपीटेड है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। 2017, 2016, 2016 के दोनों एग्जामों में, UPTET के, रीट में, एम टेट में, कि दो संख्याओं का योगफल तथा गुणनफल क्रमशः ये है, तो इन दोनों संख्याओं के व्युत्क्रम, व्युत्क्रमों का योग पूछा है। तो ये क्वेश्चन भी हम लोग बार बार रिपीटेड है। आठवां प्रश्न है कि दो संख्याओं का मस यानी महत्तम समापवर्त तेरह है और लस लघुत्तम समापवर्त उन्नीस सौ उन्यासी है। यदि एक संख्या 117 है तो दूसरी संख्या क्या होगी। ये 2017, 2016 सीटेट में कई बार रिपीटेड है। और नौवां और दसवां प्रश्न आपके समक्ष ये है। नौवां प्रश्न है कि गणित की प्रकृति क्या है, लॉजिकल है, तार्किक है। ये बार बार क्वेश्चन आता है और इसको सीटेट में भी आपको पेडागॉजी में डील किया गया होगा, आपको बताया गया होगा गणित की पेडागॉजी में। तो ये क्वेश्चन बार बार रिपीटेड है, देख सकते हैं आप। और ये क्वेश्चन तो मतलब कह लीजिए कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आना ही आना है ये क्वेश्चन। ये x plus one upon x की वैल्यू पाँच है तो x square plus one upon x square की मान क्या होगा, या x cube plus one upon x cube का मान क्या होगा, या एक्स की पावर में four plus one upon x की पावर में फोर क्या होगा, या एक्स की पावर में five plus one upon x की पावर में फाइव की वैल्यू क्या होगी। तो इस क्वेश्चनों को मैंने अपने प्लेलिस्ट में आप देख सकते हैं, मैंने पूरा जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है पिछले सालों में कराया, लेकिन इस बार एक ही वीडियो में आपको सारी चीज़ मिल जाएंगी, तो बिल्कुल परेशान मत होइए। अब तो बात हुई कि ये दस प्रश्न हमने जान लिए। अब इन दस प्रश्नों को सॉल्व डायरेक्टली करते हैं एक एक प्रश्न पे और एक एक प्रश्न का उत्तर देने की कोशिश करते हैं। तो पहला प्रश्न है पाई क्या है, नोट करते चलिएगा क्योंकि आपसे बेहतर आपके एग्जाम के लिए नोट्स कोई भी नहीं बना सकता है, इस बात को याद रखिएगा। तो पाई क्या है, पाई एक अपरिमेय संख्या है, ठीक है। पाई क्या है, एक अपरिमेय संख्या, इसको नोट कर लीजिए और रट लीजिए आप, क्योंकि अब समझने का क्या है सॉल्यूशन इसमें समझना है नहीं, आपको रटना ही रटना है। दूसरा क्या है कि सबसे छोटी अभाज्य संख्या, वीडियो पॉज करके आराम से आप देख सकते हैं। सबसे छोटी अभाज्य संख्या दो है, अभाज्य संख्या यानी प्राइम नंबर पूछा है, तो सबसे छोटी प्राइम नंबर कौन सी होती है, दो होती है। तीसरे प्रश्न पे आते हैं, अधिकतम और न्यूनतम प्रेक्षण का अंतर होता है आपका परिसर। क्या होता है, परिसर। परिसर को क्या बोलते हैं इंग्लिश में, इंग्लिश में बोलते हैं रेंज, ठीक है। मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू के बीच का जो डिफरेंस होता है उसको हम रेंज बोलते हैं, ये भी आप जान लीजिए।
चौथा प्रश्न है कि कोटिपूरक और संपूरक कोण क्या होता है। तो जान लीजिए जो कोटिपूरक कोण होता है, कोटिपूरक कोण होता है वो होता है नब्बे डिग्री। कितना होता है? नाइन्टी डिग्री, ठीक है। कम्प्लीमेंट्री एंगल जिसको बोलते हैं वो नाइन्टी डिग्री, और सप्लीमेंट्री एंगल जिसको बोलते हैं संपूरक, संपूरक कोण होता है आपका एक सौ अस्सी डिग्री। इसको याद करने की ट्रिक बता दूं, क से कम्प्लीमेंट्री, कम, कोटिपूरक और सी से कम्प्लीमेंट्री, तो सी और क आप एक साथ कर सकते हैं। और संपूरक है, और संपूरक और सप्लीमेंट्री एस, तो इससे आप एक दूसरे से मिला सकते हैं, ठीक है। पांचवें प्रश्न पे आते हैं। अब इसमें देखिए इकाई का पूछा है, तो इसकी मैं ट्रिक आपको एकदम डायरेक्टली बता दे रहा हूँ यहाँ पे, और बाकी हम लोग प्रैक्टिस करेंगे कई ढेर सारे क्वेश्चंस को। तो जब भी इकाई का क्वेश्चन पूछे एकदम ध्यान से समझिएगा, कितना भी बड़ा आपको यहाँ पे तो एक दो तीन चार ही नंबर दिए, कुछ और बड़ी संख्या कितनी भी दे जाए, आप बस उनके इकाइयों का गुणा करते जाइए, ठीक है। जैसे आठ छंग अड़तालीस आया, अब अड़तालीस का इकाई अंक ले लीजिए आठ, और आठ गुणे नौ, आठ नौ बहत्तर, ठीक। अब इसमें का दो उठा लीजिए इकाई अंक, और दो दूनी चार, इसका उत्तर आएगा चार। डायरेक्टली आप बता सकते हैं। पुनः आपको सॉल्व करने का समझा दूं, कितनी भी बड़ी संख्या दी रहे बस उनके इकाई अंकों का गुणा करते जाइए। आठ गुणे सोलह, आठ छंग अड़तालीस, इसका आठ लीजिए इकाई अंक, फिर आठ गुणे नौ, आठ नौ बहत्तर, इसका इकाई अंक दो, दो दूनी चार, इसका आंसर आएगा चार। कमेंट करके जरूर बताइएगा, अगर आपको नहीं समझ में आता है तो मैं इसके लिए अलग एक वीडियो बताऊंगा जिसमें ढेर सारे क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे हम लोग, क्योंकि इन दस प्रश्नों को किसी भी हालत में छोड़ना नहीं है। छठवें प्रश्न पे आते हैं, बहुभुज के अंतःकोणों का योग। तो इसका आपको डायरेक्टली फार्मूला रट लेना है। इसका फार्मूला होता है N minus two into one eighty degree. बस एन क्या होता है, नंबर ऑफ, जैसे यहाँ बहुभुज है ना, यहाँ बोल दे पंचभुज हो, यानी जिसकी पांच भुजाएं हो, तो एन की वैल्यू हो गई पाँच। या जहाँ पे सात भुजाएं वाला दे दे आपको बहुभुज, तो एन की वैल्यू हो गई सात, तो यहाँ पे सात गुणे माइनस दो गुणे एक सौ अस्सी, डायरेक्ट आपको अंतःकोणों का योग निकाल लेंगे। तो फॉर्मूला क्या है, एन माइनस टू गुणे एक सौ अस्सी डिग्री। सातवें प्रश्न पे आते हैं। सातवां प्रश्न है कि दो संख्याओं का योगफल और गुणनफल यहाँ पे दिया गया है, तो व्युत्क्रम, व्युत्क्रम का समझ लीजिए, व्युत्क्रम का इंग्लिश में मतलब होता है रेसिप्रोकल। रेसिप्रोकल यानी कि अपोजिट, वन अपॉन, ठीक है, ये आपको समझ में आ गया होगा। अब इसको सॉल्व कैसे करते हैं इसको देखते हैं हम लोग।
तो मित्रों जब भी ऐसा क्वेश्चन आया बहुत ज़्यादा पैनिक होने की आवश्यकता नहीं। क्यों? क्योंकि आप Rai Educational चैनल से जुड़े हैं और यहाँ पे आपको डायरेक्टली ट्रिक बताई जाती है आपको। क्यों? क्योंकि आप किसी भी बैकग्राउंड से आते हो, आपको परेशान होने की आवश्यकता ही नहीं है। गणित का डर पूरा ख़त्म करने की हमारी कोशिश है। जब ये क्वेश्चन आए तो इसमें बस याद रखिएगा कि जहाँ पे योगफल दिया हो और गुणन फल दिया हो, बस वो नंबर उठा लेना है। योगफल कितना दिया है दो संख्याओं का? ग्यारह, और गुणनफल दिया है अट्ठारह। तो डायरेक्टली इसका आंसर जो व्युत्क्रम होगा, वित व्युत्क्रमों का योग बराबर हो जाएगा आपका संख्याओं का योगफल बटे संख्याओं का गुणनफल, बस। और आपको कुछ भी नहीं करना है। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, संख्याओं का योगफल बटे संख्याओं का गुणनफल। तो क्या दिया है योगफल और गुणनफल? योगफल ग्यारह दिया है, गुणनफल अट्ठारह दिया है। ये हो गया आपका आंसर। अब सोचिए कितना कठिन क्वेश्चन था ये, आप सॉल्व करते तो भी बहुत टाइम लेता। तो मैं आपको यहाँ पे बैठा ही हूँ आपको ट्रिक बताने के लिए, है ना सिंपल। तो कमेंट करिएगा और ट्रिक अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करिएगा और शेयर करना तो भूल बिल्कुल मत भूलिए, क्योंकि आप जैसे कई मित्र होंगे जो परेशान होंगे गणित को लेकर, तो उनको पता चल जाएगा Rai Educational चैनल पर बस ट्रिक ही बताई जाती है आपको एग्जाम क्वालिफाई करने के लिए। पुनः बता दूं, जब भी यहाँ दिया रहे तो योगफल और गुणनफल देख लीजिए और वहाँ पे पूछा रहेगा कि व्युत्क्रमों का योग, क्योंकि बार बार रिपीटेड क्वेश्चन आप देख सकते हैं कितनी बार आया है। तो बस संख्याओं का योगफल ऊपर लिखना है बटे संख्याओं का गुणनफल ग्यारह बटे अट्ठारह, इसका डायरेक्ट आंसर हो जाएगा। आठवें प्रश्न पे आते हैं। आठवां प्रश्न है कि दो संख्याओं का मस तेरह है और लस उन्नीस सौ उन्यासी है। तो एक संख्या ये दी है, दूसरी संख्या क्या है, इसकी भी आपको ट्रिक बता दे रहा हूँ, ध्यानपूर्वक सुनिएगा, क्योंकि ये जो क्वेश्चन है दस क्वेश्चन ये आने ही आने ही है। इसमें से मैक्सिमम क्वेश्चन कम से कम इसमें से पाँच से ज़्यादा क्वेश्चन आएंगे दस में से। हर साल रिपीटेड क्वेश्चन होते हैं इन समीचों में, तो इसलिए आपको याद करना ही करना है इसको। तो एकदम सिंपल है, इसका एक फार्मूला आपको याद करना है। वो फार्मूला क्या है? तो भैया इनका फार्मूला रट लो, जब भी आए पूछे कि संख्याओं का मस दिया है लस दिया है, उनमें से एक संख्या दी है तो दूसरी संख्या पूछे। तो इसका फार्मूला है पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या बराबर आपका लस, उनका लस जो है गुणे मस। ठीक, क्या है पुनः सुन लीजिए, पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या बराबर लस उनका गुणे उनका मस। तो बस सीधी सी बात है, यहाँ पे दो संख्याओं का हमको एक संख्या पता है, यहाँ पे 117 कर लेते हैं एक संख्या, दूसरी संख्या को x मान लेते हैं, हमको नहीं पता। लस मस दिया है तेरह दिया है इनका लस, मस दिया है उन्नीस सौ उन्यासी।
ठीक है, म स माफ़ करिएगा, म स इनका तेरह दिया है और ल स तो गुणे में है, तो आपस में ऑर्डर चेंज हो जाता है, ये हमको पता है, प्रॉपर्टी हमको पता है गणित में। बस तो एक्स की वैल्यू इक्वेट कर दीजिए, एक सौ सत्रह डिवाइड में आ जाएगा, कैंसिल करके आप इसका रिजल्ट निकाल सकते हैं। फार्मूला एकदम रट लीजिए, रट कर ही आप ये दस क्वेश्चन रट लेते हैं तो गणित में आपको कोई भी कुछ नहीं कर सकता आपका। तो बने रहिए हमारे साथ और नौवें प्रश्न पे आते हैं। और एक एक लाइक करते जाइएगा क्योंकि दस ट्रिक है तो हर व्यक्ति को लाइक तो करना ही करना है। दसवां ट्रिक है, गण-, दसवां प्रश्न है कि गणित की प्रकृति क्या है। सीधी सी बात है, हमने सीटेट में इतना प्रैक्टिस किया है मॉक टेस्ट में कि गणित की प्र-, प्रकृति आपकी तार्किक है, लॉजिकल है। रट लीजिएगा इसको, एकदम नोट कर लीजिएगा क्योंकि आपसे बेहतर आपके लिए नोट्स कोई नहीं बना सकता। और आखिरी जो प्रश्न है ये तो हर बार और कोई भी शिक्षक भर्ती से रिलेटेड और वो इवन वनडे एग्जाम भी देते हैं तो ये क्वेश्चन एकदम हर बार पूछा जाता है। तो ये क्या है करना, इसका भी ट्रिक मेरे पास है आपको, क्योंकि ये एक साथ आपको दस, अ, प्रश्नों की ट्रिक आपको मिल रही है, तो इससे बेटर वीडियो पूरी यूट्यूब पे आपको नहीं मिलेगा। तो चलिए दसवें प्रश्न को सॉल्व करते हैं। तो इस प्रश्न को सॉल्व करने के लिए सिंपल सा एक फॉर्मूला याद कर लीजिए, के स्क्वायर माइनस प्लस वन अपॉन एक्स की वैल्यू फाइव दी है, तो यहाँ पे आप देखेंगे के स्क्वायर माइनस टू, ये आपका फॉर्मूला ये एकदम से दिमाग में रख लीजिए। ओके, तो फॉर्मूले में हमारा क्या है यहाँ पे, तो यहाँ पे के है हमारा फाइव है, तो फाइव का स्क्वायर माइनस टू आपका रिजल्ट यहाँ पे आ जाएगा। स्क्वायर क्यों किया, क्योंकि यहाँ पे x square plus one upon x square की वैल्यू पूछा है। क्यूब होता तो ये दो पार्ट में डिवाइड होता, उसके लिए अलग से एक वीडियो आपको मिल जाएगा। फिलहाल ये क्वेश्चन आपका क्वेश्चन पूछा गया दो हज़ार तेरह में और सीटेट रीट में भी तो कई बार आपको देखने को मिलता है, बाकी वनडे एग्जाम में तो देखने को मिलता ही है। तो सीधी सी बात है, पाँच का स्क्वायर माइनस दो यानी पच्चीस माइनस दो यानी इसका आंसर आएगा तेईस। Okay, so this was all about आपके दस प्रश्न जो हर बार रिपीटेड आपको देखने को मिलते हैं आपके प्रश्न पत्र में UPTET में। और ऐसी लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि आपका इस बार UPTET में आप ज़बरदस्त अंक हासिल करेंगे। अगर पिछले साल में आप UPTET नहीं क्वालिफाई कर पाए हैं तो इस बार गारंटी के साथ आप UPTET क्वालिफाई करेंगे। सो आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, आगे कौन सा वीडियो चाहिए वो भी कमेंट जरूर करिएगा, और वीडियो अच्छा लगा हो तो एक स्माइली ज़रूर सेंड करिएगा और वीडियो को लाइक करिएगा। शेयर करते रहिए और पढ़ते रहिए हमारे साथ, मुस्कुराते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। Thank you so much.